आज के पहिले इतना गाना ना आवत रहला। पहिले सब जाने मिल के चारों ओर से घेर के खेसारी के एग्रीमेंट में फंसा देला लोग और आज जब बड़का मेहनती हो गईल बाड़ा लोगिन, बड़का हिट गाना देवे वाला भइल बा लोग। ये सब बात कर रहे हैं खेसारी के सबसे करीबी लिरिक्स राइटर अखिलेश कश्यप, जिनका सीधा इशारा है कि पवन सिंह ने खेसारी को फंसा दिया है और खुद लगातार नया नया हिट गाना रिलीज कर रहे हैं। इसके पहले खेसारी भी लाइव आते हैं, तब जब उनकी बेटी पर गाना नहीं आया था और तब खेसारी लाइव में कहते हैं, इंडस्ट्री में बड़का भैया मेरा काम रुकवा रहे हैं, मुझे एग्रीमेंट में फंसा रहे हैं और लोगों के साथ मिलकर वो मेरा कुछ उखाड़ नहीं सकते। उसके बाद जब खेसारी के बेटी के ऊपर गाना आता है तब वो लाइव आते हैं और लाइव में कहते हैं कि हमको चारों तरफ से घेरा जा रहा है और ये सब राजपूत समाज के लोग करवा रहे हैं। राजपूत समाज से उनके सिंह टाइटल वाले कलाकार जो बाकी लोगों के साथ मिलकर मेरा काम रुकवा रहे हैं, मुझे अलग अलग तरीके से टारगेट करवा रहे हैं। मैं अच्छे से जानता हूं कि यह सब कौन करवा रहा है। जानबूझकर मुझे परेशान करने के लिए मेरी फैमिली को बीच में लाया जा रहा है। खेसारी का साफ इशारा पवन सिंह की तरफ होता है। इसके अलावा एक ऑडियो वायरल होता है जिसमें बताया जाता है कि खेसारी के बेटी के ऊपर गाना गाने वाला Pankaj सिंह से पवन सिंह बात कर रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं मुंबई में हूँ और सब देख लूँगा। तो क्या Master Mind पवन सिंह पूरी तरीके से इंडस्ट्री में खेसारी को घेर चुके हैं? उनके बेटी के ऊपर जो गाना आया है उसमें भी क्या पवन सिंह का हाथ है? इस पर वीडियो में आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। सबसे पहले बात करते हैं खेसारी के एग्रीमेंट की। तो वो पिछले एक महीने से जिसका जिक्र कर रहे हैं और उन्होंने कई लाइव में इसका जिक्र कर दिया। तो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खेसारी का ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन नाम के एक यूट्यूब चैनल से एग्रीमेंट हुआ था। उस एग्रीमेंट के अनुसार खेसारी जो बहुत सारे छोटे छोटे चैनलों के साथ गाना निकालते रहते थे, उनके साथ काम करते थे, अब वो महीने में बहुत सारा गाना रिलीज नहीं कर सकते हैं। उनको कुछ गिने चुने बड़ी कंपनियों के साथ काम करने की छूट है। अगर छोटी कंपनियों के साथ काम करना है तो वो सिर्फ ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के साथ ही काम कर सकते हैं। अब इसमें पवन सिंह और राजपूत समाज के हाथ होने की बात करें तो कोई भी म्यूजिक कंपनी केवल एक समाज के लिए अपना घाटा क्यों करवाएगी? अगर पवन सिंह उस कंपनी को इतने प्यारे होते तो वो कंपनी खेसारी के साथ काम करने क्यों आती? क्योंकि इस कंपनी के साथ खेसारी का भी बहुत सारा गाना आया है। पवन सिंह का अगर कंपनी से बहुत अच्छा रिश्ता है और इतना पकड़ है कि वो एग्रीमेंट बनवा सकते हैं तो साइन करने से पहले खेसारी ने उसे पढ़ा तो ज़रूर होगा। खेसारी के पास अपने मैनेजर हैं जो इंग्लिश बोलते हैं, क्योंकि खेसारी कह रहे थे कि उन्हें इंग्लिश पढ़ने नहीं आया, इसलिए एग्रीमेंट साइन करने में गलती हो गई। लेकिन खेसारी के मैनेजर काफ़ी समझदार हैं, वो होशियार है, बॉलीवुड में काम कर चुके हैं। शायद विवेक सिंह भी राजपूत समाज से ही आते हैं तो उनका भी राजपूत समाज में पकड़ होगा ही। खेसारी ने उनसे राय लिए बिना कुछ किया नहीं होगा, तो फिर यह गलती कैसी हो गई? खेसारी के दूसरे इल्ज़ाम पर आए, जो है खेसारी के बेटी पर जो गाना निकला है उसमें पवन सिंह का हाथ है। तो आप खुद सोचिए और समझ सकते हैं कि पवन सिंह अगर गाना निकलवाना चाहें तो उनके पास और भी बड़े कलाकार हैं जिनसे वो ऐसा करवा सकते हैं और उनका गाना डिलीट भी नहीं होता।
गाना और ज़्यादा फेमस हो जाता क्योंकि बड़े कलाकार अगर ऐसा गाना गाते। पवन सिंह जो अपने प्रोजेक्ट में इतने व्यस्त रहते हैं, उनके पास टाइम नहीं होता, वो क्या किसी छोटे कलाकार को ढूंढ कर खेसारी की बेटी के ऊपर गाना गवाएंगे। और खेसारी तो उन पर तब से इल्ज़ाम लगा रहे थे जब से ये गाना रिलीज नहीं हुआ था। और अगर भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह का इतना ही कंट्रोल है तो पवन सिंह का खुद के ऊपर गाना नहीं आता। पवन सिंह की बेटी के ऊपर भी गाना आया हुआ है कि पवनवा के बेटी सपनवा में आती है। इसके अलावा निरहुआ के ऊपर आया हुआ है गाना जिसमें लिखा है निरहुआ की मौगी सपनवा में आती है। अगला आरोप एक वायरल ऑडियो का था जिसमें पवन सिंह एक सिंगर से बात कर रहे हैं और उन्हें समझा रहे हैं कि बाबू अगर तुमको मुंबई में आने पर कोई धमकी मिलती है, कोई तुम्हारे साथ कुछ गलत करता है तो तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, मुंबई में तुम्हारा बड़ा भाई पवन सिंह है। और ये ऑडियो की अगर बात करें तो ये ऑडियो पुराना है, ये चार पाँच साल पहले का है, जब खेसारी ने अक्षरा के लिए गाना गाया था कि छोड़ के जादव जी मर्द असली जाके बाबू साहेब से फंसली। यहाँ बाबू साहेब का मतलब पवन सिंह से था। और तब संदीप तिवारी नाम के एक सिंगर ने खेसारी के लिए गाना गा दिया था कि खेसारी बाड़ा ना मर्द असली, यही से बाबू साहेब से जाके फंसली। इसके बाद खेसारी ने संदीप तिवारी को फ़ोन करके उन्हें धमकी दी थी, उन्हें बुरा भला कहा था और उन्हें मुंबई में आने पर सबक सिखाने की धमकी दी थी। तब संदीप से पवन सिंह ने बात की थी और संदीप को कहा था कि मुंबई में उन्हें कुछ नहीं होने देंगे। अगर बात करें पवन सिंह के नए नए गाने की तो पवन सिंह की टीम और पवन सिंह के द्वारा कब से ये कहा जा रहा है कि उनके आगामी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो लाइन में लगे हैं, समय की कमी के चलते रिलीज नहीं हो पा रहे हैं और आगे रिलीज होने वाले हैं। पहले पुदीना टू को लेकर चर्चा थी जो रिलीज हुआ और हिट हुआ। अभी लॉलीपॉप टू को लेकर भी बात की जा रही है। एक और गाना जिसका शूटिंग का वीडियो लीक हुआ था, इसे चुरा कर टुनटुन यादव ने गा दिया था। पवन सिंह के म्यूजिक डायरेक्टर प्रियांशु सिंह ने भी कहा कि अभी आने वाले समय में उनके पास गानों की एक लंबी लिस्ट है जो आगे देखने को मिलेंगे। बाकी आपको क्या लगता है, क्या पवन सिंह जानबूझकर खेसारी को टारगेट करने के लिए उनकी बेटी के ऊपर गाना गवा रहे हैं, उनका काम रुकवा रहे हैं? आप अपनी राय वीडियो पर कमेंट करके जरूर रखिएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।